रहस्यमय उलझन। गांव के पास एक पुराने मकान में एक रहस्यमय छोटी सी किताब थी। यह किताब जिसे भी देखता, पढ़ता व्यक्ति वहीं लापता हो जाता। कोई भी उसे लापता हुआ नहीं पाया था, लेकिन उसकी छवि गांव के लोगों के मन में कायम रहती थी। एक दिन गांव का एक नौजवान विजय उस मकान के पास से गुजर रहा था। उसे भी यह किताब की कहानी सुनी थी और उसने भी इसे देखने का निश्चय किया। वह मकान में घुसा और किताब को ढूंढने लगा। मकान के अंदर की स्थिति अजीब थी। कोई भी आवाज नहीं थी, सिर्फ सन्नाटा और अंधेरा। धीरे धीरे विजय ने किताब को पाया, जो एक छोटी सी टेबल पर रखी हुई थी। किताब का पन्ना खुला हुआ था और उसमें लिखा था,
तो जो भी इसे पढ़े उसका सच्चाई से सामना होगा।
विजय ने किताब की पहली पन्नी फटका और वहां लिखा था,
आज से एक सप्ताह तक आपको इस किताब का रहस्य सुलझाना होगा। अगर आप नहीं सुलझा पाए तो यह किताब हमेशा के लिए आपके साथ रहेगी।
विजय को अचानक एक संवेदना महसूस हुई और उसने किताब को देखते हुए सोचना शुरू किया। किताब के हर पन्ने पर एक रहस्यमय सवाल था, जिनका उत्तर विजय को ढूंढना था। विजय एक सप्ताह तक अपनी रातों को किताब के साथ बिताता रहा। उसके मन में एक अलग ही उत्साह था और वह निरंतर रहस्य के पीछे पड़े रहते। एक रात किताब के एक पन्ने पर छिपा हुआ उत्तर ढूंढ निकाला। उत्तर उसके सामने एक छोटे सी छिपकली के रूप में था।
विजय को उसे देखकर अचानक समझ आया कि छिपकली उसका सच्चा मित्र है। यह उसे वह सच्चाई दिखाने के लिए आया था जिसका उसे इंतजार था।
इस कहानी का संदेश था, सच्चाई को छुपाने का कोई तरीका नहीं होता। वह हमेशा हमारे सामने होती है, बस हमें उसे समझने की कोशिश करनी चाहिए।